उत्राखंड सरकार के अवैद रूप से निर्मित धार्मिक स्थलों को हटाने के आदेश के बाद वनविभाग की टीम ने बड़ी कारवाई की और नेशनल हाईवे के किनारे अवैद रूप से बने धार्मिक स्थलों पर प्रसाशन ने बुल्डोजा चला कर सरकारी जमीन को खाली कराया उत्राखंड के लालकुआ में टांडा रेंज की वनविभाग की टीम ने नेशनल हाईवे प्रसाशन और पुलिस की मौजूदके में वनविभाग के भोमी पर बने दो धार्मिक स्थलों को बुल्डोजा चला कर धोस्त किया ये धार्मिक स्थल 40 सालों से सरकार जमीन पर कबजा जमाय बैठे थे वन विभाग के टीम ने दोनों ही स्थलों को ध्वस्त करने के साथ ही लोगों को वन विभाग और हाईवे की जमीन पर किसी तरह के अधिकरमड नहीं करने की चेताव ने दी ये कारवाई उत्रकंड सरकार की ओर से जंगलों वा सड़क किन बने अवायद रूप से निर्मित धार्मे के स्थलों को हटाने के आदेश के बात की गए इस आवायद कारवाई पर टांडा रेंज के वन शित्रा अधिकारी रूप नरायंड गौतम ने बताया कि शासन के निर्दिश पर अवायद अतिकरमड के खिलाफ कारवाई की जा र पर दे रहें और आगे कारवाई अभी देखते हैं क्या होती है पुलिस प्रिसासन हमारे साथ है पन्नगर ठाना पुलिस उद्वसिंगर की पुलिस और पीसी के सारी करमचारी अधिगारी हमारे साथ हैं ये जो मस्जिद और ये मंदिर है एनस की एरिया मारा है आप उसका नितुत कर रहे हैं ये उनके द्वारा कारवाई की जाते हैं हमारे पास तो जो टाना रहेंजिस में दोई धार में किस्तल थे जो इनको आज द्वस्त किया जा रहा है और अत्रमना इनको अटाये जाएगा मदिप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपे दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रक्रिया बहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है दस जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आजाएगी एक हजार रुपेया की पहली किस्त योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेलप लाइन नंबर 0752700800 एवं वेबसाइट cmladlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेशन हम करते हैं सट्यका अनवेशा दखल नीउस आपके हफ्वे आप देख रहे हैं दखल नीउस